आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, CMP 08 late file करा और डिपार्टमेंट ने लगा दी सेक्शन 47 में 10,000 रुपये की Late Fees. क्या ये सही है? मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। ये देखो, हमारे पास एक नोटिस आया हुआ है 10 मई में किसी क्लाइंट को, और उस नोटिस में Late Fees लगाई गई है 19-20 के लिए 5-5 हज़ार रुपये की। और मैटर क्या है? Late filing of CMP 08। Sir CMP 08 के लिए लेट फाइलिंग के लिए क्या Late Fees लग सकती है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। इन्होंने सेक्शन 47 में Late Fees लगाई, क्या ये सही है? मैं आपको एक बार सेक्शन 47 पढ़ाता हूँ। एक बार सेक्शन 47 मेरे सामने पढ़ना और आप मुझे बताना क्या ये Late Fees सही है या गलत है। सर सेक्शन 47 कहता है कि अगर आपने डिफ़ॉल्ट करा सेक्शन 39 की रिटर्न का तो हम Late Fees लगाएंगे। अगर आप सेक्शन 47 पढ़ते हो तो ये कहता है जी अगर आपने डिफ़ॉल्ट करा सेक्शन 39 की रिटर्न्स का तो हम Late Fees लगाएंगे। तो CMP 08 क्या रिटर्न है? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। मेरे हिसाब से ये रिटर्न नहीं है। नहीं सर, CMP 08 आता तो सेक्शन 39 से है, तो चलो मैं तुम्हारे को सेक्शन 39 भी पढ़ा देता हूँ। जब हम सेक्शन 39 में जाएंगे तो वहां पर हमारे दो सेक्शन है। एक है हमारा सेक्शन 39(2) जो बात करता है कंपोजिशन डीलर की, कंपोजिशन डीलर की रिटर्न की बात करता है। तो सेक्शन 39(2) किस चीज की बात करता है भैया? वो CMP 08 की नहीं करता, वो बात करता है किसकी? GSTR 4 की। तो यहां पर जब हम रिटर्न की बात करते हैं अंडर सेक्शन 39(2) तो वहां पर GSTR 4 की बात होती है। तो अगर आपकी GSTR 4 late है तो आप Late Fees लगा सकते हो, लेकिन CMP 08 की नहीं लगा सकते। सर CMP 08 भी तो सेक्शन 39 में बात करता है। हाँ, लेकिन सेक्शन 39(7) में होती है इसकी बात। और सेक्शन 39(7) किस चीज का है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। सेक्शन 39(7) हमारा रिटर्न्स का सेक्शन नहीं है, सेक्शन 39(7) हमारा पेमेंट ऑफ टैक्स का सेक्शन है। और इस पेमेंट ऑफ टैक्स के सेक्शन में लिखा हुआ है कि आपको CMP 08 से पेमेंट करनी है। तो ये एक रिटर्न नहीं है, ये एक पेमेंट का मेथड है। तो अगर ऑफिसर यहां पर आपको CMP 08 की Late Fees लगा रहे हैं तो मेरे हिसाब से ये सरासर गलत है। तो सर इसका रिप्लाई क्या देना है? भैया जो इसका रिप्लाई देना है आपको यही लिख कर देना है कि पहली बात सेक्शन 47 में जो Late Fees लगेगी, सेक्शन 47 में जो Late Fees लगेगी वो किस चीज के लिए लगेगी? रिटर्न्स के लिए लगेगी, जो कि सेक्शन 39 में लिखी है। और सेक्शन 39 में GSTR 4 लिखी है। CMP 08 एक रिटर्न नहीं है, वो एक चालान है जो आपको 18 तारीख तक जमा करना है। और अगर वो चालान है तो सर क्या उस पर इंटरेस्ट लगेगा? आंसर is yes, interest लगना जायज है।
आप मेरी कितनी बातों से सहमत है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। ये जो ऑफिसर ने पेनल्टी लगाई है या सॉरी Late Fees लगाई है, क्या ये सही है या गलत है? अगर ये सारी डिटेल जानना चाहते हैं तो हमारा एक जीएसटी रिटर्न्स का कोर्स है, आप उसे परचेज कर सकते हैं। 10 घंटे का कोर्स है, उसमें हमने GSTR 1, 3B, CMP 08, GSTR 4, annual return सब कुछ कवर कर रखा है। और अगर आप लिटिगेशन में जाना चाहते हैं कि इस नोटिस का रिप्लाई कैसे करें, अपील कैसे फाइल करें, एडवांस रूलिंग क्या होती है, तो हमारा एडवांस रूलिंग का कोर्स है, ठीक है ना, हमारा लिटिगेशन का कोर्स है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा इसी संडे से वो कोर्स स्टार्ट हो रहा है और इस संडे को हमारा GSTR 9 और 9C पे सेशन आ रहा है, स्पेशल सेशन है। अगर आपको वो ज्वाइन करना है तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, ठीक है, जिससे कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बना सकूं। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों तक शेयर करें। धन्यवाद।